Everyone, my name is Manisha Bairagi. Welcome to my channel MLTEducationpoint. Previous lecture में हमने पढ़ा था एनीमिया के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है types of anemia. Types of anemia मैंने आपको बताया था कि ये डिपेंड होता है दो बेस पे, एक तो मार्फोलॉजी पे और सेकंड वन ये डिपेंड होता है फिजियोलॉजिकल या ईटियोलॉजिकल। ठीक है, तो फर्स्ट मैंने बताया था मार्फोलॉजी में, मैंने बताया था कि वो तीन टाइप का होता है, माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक, नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक और मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक। ठीक है, तो फर्स्ट वन इसमें हम पढ़ेंगे माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक में क्या क्या आता है। माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक का मतलब मैंने आपको बताया था कि माइक्रो मतलब होता है स्मॉल और साइटिक मतलब होता है साइज, सेल की साइज, साइटिक मतलब सेल होता है, है ना। तो सिटिक माइक्रो यानी कि सेल की साइज जो होती है वो क्या होती है, स्मॉल हो जाती है। हाइपो मतलब मैंने बताया था कि कम और क्रोमिक मतलब बताया था कि क्या होता है, कलर। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, कलर कम हो रहा है, इसमें सेल की साइज जो है वो कम हो जाती है, स्मॉल हो जाती है। ठीक है, यहीं से समझ में आ रहा होगा। अब ये माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक में ये होता है तीन टाइप्स का होता है। एग्जाम में पूछा जाता है बहुत बार कि iron deficiency anemia known as microcytic hypochromic anemia, thalassemia की पूछ सकते के बारे में पूछ सकते हैं, सॉरी, है ना, और सिडेरोब्लास्टिक के बारे में पूछ सकते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट है पॉइंट ऑफ व्यू एग्जाम के बेस पे देखा जाए तो भी और मेन एग्जाम के लिए देखा जाए तो भी। आयरन डेफिशिएंसी फर्स्ट वन हम डिस्कस कर लेते हैं। Sixty percent iron present in circulating blood. ठीक है, हमारा जो ब्लड सर्कुलेट होता है उसमें कम से कम कितना 60% जो है वो क्या प्रेजेंट होता है, आयरन प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है फ्रेंड, आयरन प्रेजेंट होता है, क्योंकि आयरन कंबाइन होता है किससे, हीमोग्लोबिन से, और हीमोग्लोबिन जुड़ी हुई होती है किससे, आरबीसी से, और हीमो ब्लड में सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या प्रेजेंट होती है देखा जाए तो सेल आरबीसी प्रेजेंट होती है। ठीक है, amount of total iron, total amount जो होना कंटेन होता है हमारा जब हम आयरन कंटेन लेते हैं खाने में तो वो कितना होता है, 3 से 5 ग्राम जो है वो होना चाहिए। ठीक है, कितना होना चाहिए, 3 से 5 gram. Iron content in body is reduce affected haemoglobin synthesis. ठीक है, मैंने अभी बताया आपको कि आयरन कंटेन होता है किससे, हीमोग्लोबिन से। ठीक है, तो अगर आयरन कंटेन जो है वो बॉडी में कम होगा तो क्या होगा, वो अफेक्ट करेगा किसको, हीमोग्लोबिन सिंथेसिस को। ठीक है, हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस प्रॉपर नहीं हो पाएगा। ठीक है, यदि आयरन की कमी होगी तो। स्टोर इन, आयरन कहाँ स्टोर होता है तो लीवर में and RE system as haemosiderins and ferritin, यानी कि बोन मेरो के आरई सिस्टम में और लीवर में किस फॉर्म में प्रेजेंट होता है, तो इस फॉर्म में प्रेजेंट होता है तो वो प्रेजेंट होता है हीमोसिडरिन एंड फेरिटिन। ठीक है, आयरन जो है हमारी बॉडी में आयरन के फॉर्म में ही प्रेजेंट नहीं होता है, उसका ब्रेकडाउन हो जाता है और प्रेजेंट होता है किस फॉर्म में, हीमोसिडरिन एंड फेरिटिन, ठीक है, कहाँ प्रेजेंट होता है तो लीवर एंड आरई सिस्टम, किसके, बोन मेरो के, ठीक है। अब आयरन का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है बॉडी में, तो वो होता है एक तो वो bound to beta globulin and transferrin, ठीक है, वो बाउंड होता है किससे, बीटा ग्लोबुलिन। आपने अल्फा ग्लोबुलिन, बीटा ग्लोबुलिन ये सब सुना होगा, ठीक है। तो बीटा ग्लोबुलिन हमारी सेल्स, प्लाज्मा सेल में प्रेजेंट होती है, तो ये बाउंड होता है बीटा ग्लोबुलिन से, जो कि एंटीबॉडी को क्या करता है, एक्टिव करने का काम करता है, ठीक है। तो बीटा ग्लोबुलिन से बाइंड होकर फिर क्या करता है, ये ट्रांसपोर्ट करता है हमारी बॉडी में हर एक ऑर्गन में, ठीक है। एंड ट्रांसफेरिन ये भी हेल्प करता है ट्रांसपोर्टेशन में। टेस्ट कौन सा लगाया जाता है, तो एक तो होता है total iron binding capacity, T I T I B C, total iron binding capacity and ferritin, ठीक है। आयरन को चेक करने के लिए बॉडी में आयरन का टेस्ट लगाया जाता है। कौन सा टेस्ट लगाया जाता है, तो total iron binding capacity and ferritin test, ठीक है। ये दो टेस्ट जो है इसमें लगाए जाते हैं। ये हमारा iron deficiency anemia हो गया, ठीक है। तो आयरन की कमी से जो है वो हो सकता है। अब इसमें क्या क्या इंक्रीज और क्या क्या डिक्रीज होता है लेबोरेटरी डायग्नोसिस, लेबोरेटरी के बेस पे देखा जाए तो यही बता देती हूँ। देखो मैंने बताया था आपको प्रीवियस लेक्चर में कि सिटिक मतलब क्या सेल, आ, सेल होता है और माइक्रो मतलब स्मॉल होता है। बट मैंने बताया था कि साइज जो होती है, साइज जो वो डिनोट करती है किसको, एमसीवी को, ठीक है। अब इसकी साइज क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। तो एमसीवी भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। इसका कलर भी कम हो रहा है। मैंने आपको बताया था कि कलर किसे कहा जाता है, तो इसका कलर जो है वो डिनोट करता है एमसीएचसी को, ठीक है। तो एमसीएचसी भी इसमें क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा हो गया iron deficiency anaemia. Second one हमारा है इसमें Thalassemia, ठीक है। Thalassemia में क्या होता है, तो Thalassemia हेरिडेटरी होता है एंड क्वांटिटेटिव होता है। Thalassemia हेरिडेटरी एंड क्वांटिटेटिव है ना। हेरिडेटरी किसे कहता है, हेरिडेटरी किसे कहते हैं, जो कि जन्म से हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है। एट बर्थ जो है हमें हुआ है उस इन्फेक्शन, उस इन्फेक्शन क्या सॉरी उसको क्या कहा, एनीमिया को कहा जाएगा हेरिडेटरी। और क्वांटिटेटिव किसे कहा जाएगा, क्योंकि इसमें क्या होता है कि क्वांटिटी में कमी हो जाती है, ठीक है। क्वांटिटी यानी कि alpha and beta chain is reduced. अब अल्फा एंड बीटा चेन जो होती है वो प्रोटीन से मिलकर बनी हुई होती है, और प्रोटीन किससे मिलकर बना हुआ होता है फ्रेंड्स, एमिनो एसिड से, ठीक है। किससे मिलकर बना हुआ होता है, एमिनो एमिनो एसिड से मिलकर बना हुआ होता है प्रोटीन, और अल्फा और बीटा चेन किससे मिलकर बनी हुई थी, प्रोटीन से। तो इसकी अमीनो एसिड की संख्या जो है उसमें कम हो जाती है, alpha and beta chain is reduce, ठीक है। तो अगर अमीनो एसिड की संख्या कम होगी तो प्रोटीन कम बनेगा, और प्रोटीन कम बनेगा तो अल्फा एंड बीटा चेन जो है वो भी रिड्यूस हो जाएगी, जो कि किससे मिलकर बनी होती है, अमीनो एसिड से, यानी कि प्रोटीन से मिलकर बनी हुई होती है। तो इसमें क्या होती है, अमीनो एसिड की संख्या कम हो जाती है। सॉरी, अभी सर्दी का माहौल ऐसा चल रहा है, है ना। तो इसमें इसीलिए इसको क्या कहा गया है, क्वांटिटेटिव, यानी कि जैसे ये अमीनो एसिड है, है ना, तो ऐसे मिलकर बने हुए, मान लो ये दस अमीनो एसिड है, है ना, दस अमीनो एसिड से मिलकर होते नहीं है, दस अमीनो एसिड मैं आपको एज ए एग्जाम्पल के तौर पे बता रही हूँ, है ना। तो टेन अमीनो एसिड से मिलकर बने हुए होते हैं, तो ये टेन से घटकर जो मान लो ये तीन या चार रह जाते हैं, तो इनकी संख्या में कमी हो जाती है, है ना, संख्या में कमी हो जाती है तो उसे क्या कहा जाएगा, क्वांटिटेटिव, है ना, उनकी क्वांटिटी में कमी हो रही है, ठीक है। अब Thalassemia जो होता है वो टू टाइप्स का होता है, दो टाइप्स का होता है। एक तो होता है मेजर Thalassemia और एक होता है माइनर Thalassemia, ठीक है। अब मेजर Thalassemia आपने सुना होगा, बीटा Thalassemia और अल्फा Thalassemia, ठीक है। तो मेजर को कहा जाता है क्या, बीटा Thalassemia, और माइनर को कहा जाता है अल्फा Thalassemia, ठीक है। Inherited inheriting from both parents. अब ये मेजर जो होता है यानी कि बीटा Thalassemia जो होता है वो दोनों पेरेंट्स से मिलकर होता है, ठीक है। दोनों पेरेंट्स जो होते हैं उनसे इनहेरिटिंग यानी कि एट बर्थ दोनों पेरेंट्स से होता है, किसको, बच्चे को एट बर्थ के समय, ठीक है। माइनर, माइनर होता है फ्रॉम सिंगल पेरेंट्स, है ना, और ये सिम्टम्स फ्री होता है, इसमें कोई सिम्टम्स जो है वो दिखाई नहीं देते हैं, बट ये होता है केवल किससे, केवल सिंगल पेरेंट्स से होता है, एक ही पेरेंट से होता है। Thalassemia जो ये बीटा Thalassemia, अल्फा Thalassemia, अभी डिटेल में मैं इसको समझाऊंगी, उससे पहले मैं थोड़ा सा सीडरोब्लास्टिक के बारे में आपको समझा देती हूँ। देन हमारा माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक जो है वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। Sideroblastic anemia, sideroblast हेरिडेटरी और एक्वायर्ड, है ना। हेरिडेटरी अभी मैंने बताया कि यानी कि वो एट बर्थ होता है, ठीक है। और एक्वायर्ड जो होता है सिडेरोब्लास्टिक एक्वायर्ड होता है किससे, माइलोडेप्लेसिया, जिसको माइलोडेप्लेसिया डिसीज होती है उसके थ्रू जो है ये उसको प्राप्त होता है, ठीक है। Abnormal RBC contain granules three to four arranged in ring, यानी कि इसमें सिडेरोब्लास्टिक में क्या होता है कि हमारी आरबीसी यानी इरेथ्रोसाइट जो होती है वो कम से कम कितने, तीन से चार जो है वो ग्रेन्यूल्स से प्रेजेंट होते हैं, इसमें तीन से चार ग्रेन्यूल्स दिखाई देते हैं आरबीसी में, ठीक है। Abnormal RBC contain granules three to four arranged in ring, जो कि प्रेजेंट होते हैं कैसे, रिंग जैसे, ठीक है। आरबीसी के अराउंड ये नॉर्मल आरबीसी हो गई, ठीक है, इसमें ये ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है, ये कैसे आपको राउंड रिंग के जैसे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इसमें तीन से चार रिंग जो जैसे ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, क्या कह लेते हैं, Sideroblastic anemia, ठीक है। Defect in haem synthesis due to amino acid, aminolevulinic acid and iron level जो होता है वो इंक्रीज हो जाता है इसमें, डिफेक्ट इन हीम सिंथेसिस, ठीक है, ड्यू टू एमिनोल्यूवेनिक एसिड। अब एमिनोल्यूवेनिक एसिड जो होता है ये एंजाइम डिफेक्ट है जो कि हेल्प करता है किसमें, हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में, तो इसमें डिफेक्ट होने के कारण क्या होता है, हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में भी डिफेक्ट होता है, बट इसमें आयरन लेवल जो है वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, आयरन का कंटेंट इसमें क्या होता है, बढ़ जाता है, ठीक है। किसके कारण, तो एमिनोल्यूवेनिक एसिड होता है एंजाइम डिफेक्ट के कारण, जो कि हेल्प करता है किसमें, हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में, ठीक है। आगे हम पढ़ते हैं अब नेक्स्ट हमारा है माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक हो गया है। नेक्स्ट है हमारा हम्म मैक्रोसाइटिक समझाने से पहले मैं आपको Thalassemia के बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता देती हूँ कि alpha thalassemia and beta thalassemia, मैंने अभी आपको बताया था कि दो टाइप्स का होता है Thalassemia, एक तो होता है मेजर और एक होता है माइनर, ठीक है। तो मेजर किसको कहा गया है, बीटा Thalassemia को कहा जाता है मेजर और अल्फा को कहा जाता है माइनर, ठीक है। तो alpha thalassemia minor due to gene deletion, ठीक है, जीन में डिलेशन डिलेशन होने के कारण जो है वो अल्फा Thalassemia होता है। ये क्या पेरेंट्स के थ्रू होता है, तो पेरेंट्स के जीन में अगर डिलेशन होगा, कहीं ना कहीं वेरिएशन होगा उनके जीन में, तो बेबी के जीन में भी वेरिएशन होगा, ठीक है। तो उस उस वजह से होता है ना alpha chain essential in adult and fetal, ठीक है। तो और अल्फा चेन जो होता है वो ज़रूरी होती है किसके लिए, फीटल के लिए भी और एडल्ट के लिए भी, ठीक है। <clears throat> Deletion of both alpha chain failure fetal haemoglobin, ठीक है, डेथ इन यूटेरो। अगर दोनों अल्फा चेन में अगर डिलेशन होगा, ठीक है, अल्फा चेन जीन में डिलेशन है किनके, पेरेंट्स के, अगर दोनों पेरेंट्स के जीन में और अल्फा चेन में यदि डिलेशन है तो क्या हो सकता है, चेन फेल्योर फीटल हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो जिसके कारण क्या होगा, फीटल हीमोग्लोबिन जो होगा, यानी कि फीटल की हीमोग्लोबिन की अल्फा चेन का सिंथेसिस जो होगा वो क्या होगा, फेल्योर हो जाएगा, और जिसके कारण क्या हो सकता है, इसके कारण डेथ इन यूटेरो, यानी कि गर्भ में ही बेबी की डेथ हो सकती है, ठीक है। <clears throat> मोर इन चाइल्ड, ये चाइल्ड में मोर होता है क्योंकि क्या होता है, जीन डिलेशन के कारण बेबी में हीमोग्लोबिन सिंथेसिस का फेल्योर हो जाएगा, अल्फा चेन का फेल्योर होगा और उसके कारण क्या होगा, डेथ हो सकती है यूटेरो में, ठीक है। तो गर्भ में डेथ होने के चांसेस इसमें ज़्यादा रहते हैं, इसीलिए इसको मोर इन चाइल्ड में है ना हो सकता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, एमसीवी एमसीएच जो होते हैं वो लो हो जाते हैं, एमसीएच और एमसीएचसी भी, ठीक है।
<clears throat> क्योंकि माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक मैंने अभी बताया था आपको, तो उसमें क्या होता है, एमसीवी और एमसीएच यानी कि साइज भी कम होती थी और उसमें कलर भी कलर भी कम होता है, ठीक है। तो इसमें एमसीवी और एमसीएच जो होता है, मीन्स कार्पस्कुलर वॉल्यूम और मीन्स कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन जो है वो क्या होता है, कम हो जाता है। सेकंड वन है बीटा Thalassemia, ठीक है। बीटा Thalassemia को कूली एनीमिया भी कहा जाता है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि known as Cooley anaemia, beta thalassemia या मेजर Thalassemia कौन होता है, तो बीटा Thalassemia, ठीक है। कूली एनीमिया, कूली एनीमिया इसको कहा जाता है। बीटा चेन सिंथेसिस इसमें क्या होती है, डिक्रीज होती है। अल्फा Thalassemia है तो इसमें अल्फा चेन डिक्रीज हो रही है, ठीक है। और beta chain beta chain beta thalassemia है तो इसमें क्या हो रही है, बीटा चेन का सिंथेसिस जो हो रहा है वो रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। मैंने अभी बताया था कि ये क्वांटिटेटिव होती है क्योंकि इसमें क्या होती है, बीटा चेन की जो क्वांटिटी, अमीनो एसिड की क्वांटिटी जो है वो होती है, क्या होती है, कम हो जाती है, ठीक है। Enlargement of spleens and abnormalities in bone marrow hyperplastic, यानी कि स्प्लीन जो होता है वो क्या होता है, इनलार्ज हो जाता है, ठीक है। इनलार्ज मतलब कि साइज में बड़ा हो जाता है, ठीक है। स्प्लीन इनलार्जमेंट होता है। Abnormalities in bone marrow, bone marrow में भी एबनॉर्मेलिटी होती है, क्या होती है कि बोन मेरो भी, भी क्या होती है, वो हाइपरप्लास्टिक हो जाती है। हाइपरप्लास्टिक मीन्स यानी कि उसमें क्या होते हैं, जैसे टिश्यू और इस टिश्यू से मिलकर ऑर्गन बने हुए होते हैं, ठीक है, ऑर्गन से मिलकर सिस्टम मिल बना हुआ होता है। तो वो सेल की क्वांटिटी, सेल जो होती है, सेल जो इंक्रीज होती है, साइज साइज में इंक्रीज होती है, तो टिश्यू भी इंक्रीज होता है और ऑर्गन की साइज भी है क्या होती है, बढ़ जाती है। उसी तरीके से बोन मेरो में भी एबनॉर्मेलिटीज होती है, हाइपरप्लास्टिक होती है, स्प्लीन भी इनलार्जमेंट होता है, destructions of immature RBC in bone marrow. Bone marrow red cell का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, बोन मेरो से होता है। सेल्स का फॉर्मेशन रेड सेल ही नहीं, सभी सेल्स, ठीक है। तो फॉर्मेशन कहाँ से होता है, बोन मेरो से होता है, है ना। तो बोन मेरो से फॉर्मेशन होता है तो वहां से क्या होता है कि इमेच्योर आरबीसी जो होती है वो इमेच्योर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होता है। इमेच्योर यानी कि क्या होता है कि डिस्ट्रक्शन ऑफ इमेच्योर आरबीसी जो है वो मेच्योर नहीं हो पाती है, है ना। उसका लाइफ स्पान 120 डे होता है तो वो पूरा ना होके कम हो जाता है और डिस्ट्रक्शन है ना, आरबीसी जो है वो टूटने लगती है। कब, जब बीच में ही, जब वो मेच्योर ही नहीं होती उससे पहले ही वो टूटने लग जाती है, ठीक है ना। तो अगर इमेच्योर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होगा तो क्या होगा, आयरन जो है वो ओवरलोड हो जाएगा, ठीक है। आयरन ओवरलोड होगा क्योंकि इनमेच्योर आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है जिसमें आयरन का कंटेंट जो है वो ज़्यादा है, ठीक है। ये हो गया हमारा अल्फा Thalassemia और बीटा Thalassemia, ठीक है। एमसीवी एमसीएचसी इसमें भी क्या होते हैं, लो होते हैं। सेकेंड वन हम डिस्कस करते हैं मैक्रोसाइटिक हाइपोक्रोम नॉर्मोक्रोमिक के बारे में, ठीक है। मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक, हाँ, मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक है ना। सेकंड क्या है हमारा मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक। मैक्रो मतलब होता है बड़ा हुआ, सिटिक मतलब सेल, सेल की साइज बड़ी हुई। अभी हमने पढ़ा था माइक्रो, माइक्रो मतलब होता है स्मॉल, ठीक है। इसमें सेल की साइज स्मॉल होती है और इसमें क्या होता है, सेल की साइज जो होती है वो बड़ी हुई दिखती है। नॉर्मोक्रोमिक यानी कि कलर इसका नॉर्मल होता है, एमसीएचसी जो है वो नॉर्मल होता है। इसमें फर्स्ट वन हम पढ़ेंगे megaloblastic anaemia, defect DNA synthesis and cell division, ठीक है। हमारा डीएनए सिंथेसिस जो होता है उसमें डिफेक्ट एंड होने के कारण एंड सेल डिवीजन में डिफेक्ट होने के कारण क्या होता है, इमेच्योर जो है वो आरबीसी का रिलीज, इमेच्योर आरबीसी जो है वो रिलीज होती है, ठीक है। <clears throat> तो death of immature cell before release from bone marrow, ठीक है। अगर उसके डीएनए सिंथेसिस में, उसके सेल डिवीजन में अगर डिफेक्ट होगा, उसका डिवीजन ही नहीं हो पा रहा है सेल का आगे, ठीक है। जैसे इरेथ्रोपोइसिस होता है, थ्रोम्बोपोइसिस होता है, तो उसमें क्या होगा, एक सेल से दूसरी सेल बनेगी, दूसरी सेल से तीसरी सेल, इस प्रकार से वो क्या होती है, मैच्योर हो जाती है। जैसे रेटिकुलोसाइट जो होती है मैच्योर से इमेच्योर आरबीसी से पहले की स्टेज होती है रेटिक काउंट, रेटिकुलोसाइट काउंट, ठीक है। तो ये इस रेटिकुलोसाइट काउंट से मैच्योर की स्टेज में आ ही नहीं पाता है, ठीक है। तो उसका किसके कारण होता है ये डिफेक्ट, डीएनए सिंथेसिस और उसके सेल डिवीजन में होने के कारण, डिफेक्ट होने के कारण, और डेथ हो जाती है बिफोर रिलीज बोन मेरो, यानी कि वो बोन मेरो से रिलीज होने से पहले ही उसकी डेथ हो जाती है, यानी इमेच्योर आरबीसी की डेथ हो रही है, ठीक है, डेथ ऑफ इमेच्योर सेल है ना। Deficiency of vitamin B twelve and folic acid. अब ये डीएनए सिंथेसिस में डिफेक्ट, सेल डिवीजन में डिफेक्ट, बोन मेरो आरबीसी का बोन मेरो से रिलीज होने से पहले ही, sorry in before release from bone marrow, यानी कि इमेच्योर आरबीसी का बोन मेरो से रिलीज होना, ये सब किसके कारण हो रहा है, तो ये हो रहा है विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी के कारण, ठीक है। इसीलिए कहती हूँ कि विटामिन जो है वो ज़्यादा लेना चाहिए, है ना। पेनसाइटोपिनिया, अब पेनसाइटोपिनिया क्या होता है, ग्रेन्युलोपोइसिस, इरेथ्रोपोइसिस और एक और होता है थ्रोम्बोपोइसिस। थ्रोम्बोपोइसिस, ग्रेन्युलोपोइसिस और थ्रोम्बोपोइसिस और इरेथ्रोपोइसिस क्या होता है फ्रेंड्स, ग्रेन्युलोपोइसिस डब्ल्यूबीसी के फॉर्मेशन को ग्रेन्युलोपोइसिस कहा जाता है और इरेथ्रोपोइसिस आरबीसी के फॉर्मेशन को इरेथ्रोपोइसिस, यानी आरबीसी के फॉर्मेशन की जो स्टेज होती है उसे इरेथ्रोपोइसिस कहा जाता है और प्लेटलेट के फॉर्मेशन को क्या कहा जाता है, थ्रोम्बोपोइसिस। अब इन पोइसिस इन सब में इन सब के फॉर्मेशन को डिक्रीज, फॉर्मेशन का डिक्रीज होना क्या कहलाता है, पेनसाइटोपिनिया, ठीक है। Formation and development of decrease in granulopoiesis, erythropoiesis and thrombopoiesis, ठीक है। थ्रोम्बोपोइसिस, इरेथ्रोपोइसिस और सेल के डेवलपमेंट की स्टेज को का रिड्यूस होना पेनसाइटोपिनिया कहलाता है, ठीक है। डेवलपमेंट और स्टेज ऑफ सेल है ना का रिड्यूस होना। रेटिकुलोसाइट काउंट इसमें क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। क्यों कम हो जाते हैं, क्योंकि इसमें इमेच्योर आरबीसी जो है वो रिड्यूस हो जाती है, तो रेटिकुलोसाइट काउंट क्या होता है, बन ही नहीं पाता है, ठीक है। बोन मेरो जो होता है, ये बोन मेरो, बोन मेरो हाइपरप्लास्टिक हो जाती है, रेड सेल ओवर हो जाती है, मैक्रोसाइटिक, मैक्रो का मतलब मैंने आपको बताया क्या होता है, सेल की साइज जो होती है वो क्या होती है, बड़ी हुई दिखती है, है ना। तो इसमें क्या होता है, बोन मेरो हाइपरप्लास्टिक हो जाती है। अगर सेल की साइज बड़ी हुई दिखेगी तो bone marrow sorry bone marrow hyperplastic दिखेगी, साइज में बड़ी दिखेगी तो रेड सेल का क्या होगा, वो ओवर हो जाएगी, ठीक है। रेड सेल में और क्या क्या दिखाई देता है, तो होवल बॉडी दिखाई देती है, कार्बोड रिंग दिखाई देती है, पोलिकोसाइटोसिस दिखाई देते हैं। ये सब जो होते हैं आरबीसी का इरेगुलर शेप होता है, ठीक है। आरबीसी के शेप में एबनॉर्मेलिटीज के कारण क्या क्या दिखाई देती है उसमें, होवेल बॉडी, कार्बोड रिंग और पोलियो पोइकिलोसाइटोसिस, ठीक है। अब ये सब किसके कारण होता है, तो ये होता है विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी के कारण। सेकेंड वन है प्रीनिशियस एनीमिया। प्रीनिशियस एनीमिया भी रिलेटेड है मेगलोब्लास्टिक से, क्यों, क्योंकि ये जो होता है विटामिन बी ट्वेल्व और फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी के कारण ही होता है सब जो भी हो रहा है, ठीक है। डेफिशिएंसी ऑफ इंट्रिंसिक फैक्टर, ठीक है, यानी कि इंट्रिंसिक फैक्टर की डेफिशिएंसी के कारण जो ये होता है, जो कि ग्लाइकोप्रोटीन्स आपने नाम सुना होगा, जो ये विटामिन बी ट्वेल्व जो होते हैं वो ग्लाइकोप्रोटीन के साथ क्या होते हैं, बाउंड होते हैं, ठीक है। तो ये वो ग्लाइकोप्रोटीन ही इंट्रिंसिक फैक्टर कहलाते हैं, ठीक है। तो वो इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वो बाउंड होता है किसके साथ, विटामिन बी ट्वेल्व और डेफिशिएंसी के साथ, ठीक है, जो कि एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, किसके लिए, विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन के लिए जो है वो जरूरी होता है। क्या जरूरी होता है, इंट्रिंसिक फैक्टर, जैसे क्योंकि ग्लाइकोप्रोटीन कहलाते हैं, ठीक है। यदि इन इंट्रिंसिक फैक्टर में कमी आएगी तो ये विटामिन बी ट्वेल्व को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, ठीक है, एब्जॉर्प्शन इनका विटामिन बी ट्वेल्व का नहीं होगा, ठीक है। Not secrete by gastric mucosa, तो ये गैस्ट्रिक म्यूकोसा के द्वारा सिक्रीट नहीं होगा और सेल तक नहीं पहुंच पाएगा, और उसी के कारण DNA synthesis and cell division जो होता है वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा। बट ये सिक्सटी ईयर एज के अकॉर्डिंग के लोगों में ज़्यादा दिखाई देता है, ठीक है। कितने साठ लोग, साठ के लगभग लोग जो रहते हैं, पर्सन जो होता है उसमें ज़्यादा देखने को हमको मिलता है। मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक के कारण जो होती है और भी लीवर डिसीज जैसे हो गया, हाइपोथायरोडिज्म, लीवर डिसीज, ये सब जो होते हैं मैक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक में ही आता है। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे नॉर्मोक्रोनिक और नॉर्मोसेटिक, नॉर्मोक्रोमिक और नॉर्मोसिटिक एनीमिया, ठीक है। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे नॉर्मोसिटिक नॉर्मोक्रोमिक, जिसमें हम पढ़ेंगे हीमोलाइटिक एनीमिया और एप्लास्टिक एनीमिया, ठीक है। हाँ, आपको हमारा पढ़ाने का तरीका अगर अच्छा लगता हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और भी वीडियो में आपको प्रॉब्लम आए तो मैं हर बार कहती हूँ आपको कि कमेंट में शेयर करें मुझसे, मैं कोशिश करूँगी कि आपको वीडियो बना के दूँ, ठीक है। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में हीमोलाइटिक एनीमिया के साथ। Thank you.